तो अब हम लोग शुरू करते हैं Exercise 6.2 का क्वेश्चंस। पिछले क्लास में हम लोग जो कॉन्सेप्ट पढ़े थे उससे एक लाइन में सबका आंसर हो सकता है। तो अगर वो कॉन्सेप्ट अगर आप जाके नहीं देखे हो तो सबसे पहले जाके देख लो, तब जाके आप इस क्वेश्चन पे आओ, तब ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि in figure 6.17 1 and 2 DE is parallel to BC। DE जो है आपका वो BC के पैरेलल दिया गया है दोनों केस में। DE जो है वो BC के पैरेलल है। कह रहा है कि फाइंड EC इन वन। पहला केस में जो है EC का वैल्यू निकालना है, ये लंबाई, तो आप इसको EC रहने दो। And AD in the second case, तो AD इस केस में निकालना है। तो जरा बताओ, आपको हम बताए थे ना कि अगर DE BC के पैरेलल होगा तो बाई थेल्स थ्योरम हम लोग क्या जानते हैं, बाई थेल्स थ्योरम हम लोग क्या जानते हैं, रेशियो सेम होगा,
डिवाइड करेंगे।
रेशियो क्या होगा, सेम होगा।
जी।
तो रेशियो हम सेम होगा तो हम डायरेक्ट ऐसे नहीं लिखेंगे, AD by DB नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, डायरेक्ट EC के तरफ से लिखेंगे। क्या लिखेंगे, EC upon AE। तो अगर हम उस साइड EC अपॉन AE लिखे हैं तो इस साइड क्या लिखेंगे, EC लिखे, नीचे के तरफ से लिखें, तो पहले DB लिखेंगे और ऊपर क्या लिखेंगे, AD। उससे फायदा क्या होगा कि जो हमें निकालना है ना वो डायरेक्ट निकलेगा। AE का वैल्यू कितना है, 1 है, DB का वैल्यू कितना है, 3 है, AD का वैल्यू कितना है, 1.5 है। तो अब दशमलव को हटा दो, ये 1 तो रहेगा तो डायरेक्ट EC लिख ही सकते हैं। तो दशमलव को हटाओगे तो क्या बन जाएगा, 30 बन जाएगा ना जी, तो 2 का हो जाएगा, EC का वैल्यू 2 सेंटीमीटर। अब इस केस में अगर हमको डायरेक्ट पहले AD ही दिया है और AD ही निकालना है तो फिर से DE तो पैरेलल ही है हमारा। तो जब DE parallel होगा BC के तो by Thales theorem, by Thales theorem क्या लिख देंगे हम लोग, AD के तरफ से ही लिखो क्योंकि यही निकालना है। तो AD upon DB is equal to AE upon EC। AD upon DB अगर लिखे हैं तो AE upon EC लिखेंगे। तो AD निकालना है हमको, रहने देंगे, और DB का वैल्यू 7.2 है, फिर AE का वैल्यू हमारा 1.8 है और EC का वैल्यू हमारा 5.4 है। अब बताओ दशमलव दशमलव तो भूल सकते हो यहाँ पे क्योंकि इक्वल इक्वल है,
जी।
तो अठारह तिया चौवन हो जाएगा वन बाई थ्री, और ये जो है 7.2 इधर आएगा, तो 7.2 कटाओ 3 से, तो तीन दूना के छः और तीन चौके के बारह, दो दशमलव चार सेंटीमीटर। समझ रहे हो बात को ना?
जी सर।
तो इसको प्रिंट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। आप अब देखो क्वेश्चन नंबर टू का पहला भी ले रहे हैं, फिर अगला ले लेंगे। इसमें फिगर हमें दिया नहीं है, हमें खुद बनाना है। कह रहा है कि E and F are the points on the side P Q and P R respectively of the triangle P Q R. तो ये आपका पी क्यू आर एक ट्रायंगल बना लो, नॉर्मल सा एकदम प्यारा सा बनाना, जो देखने में भी थोड़ा सा सुंदर लगे, ठीक है। ये कौन सा ट्रायंगल है? पी क्यू आर है। ट्रायंगल कौन सा बनाना है हमको? P Q R. चलो बना लिए हम। हमारा ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर। बोला कि पॉइंट जो है ना वो ई और एफ जो है वो पी क्यू पे ई है और पी आर पे एफ है, तो ये बना लिए ई और एफ। तो बोल रहा है कि of triangle P Q R each of the following cases state whether E F parallel Q R. ये कोई ज़रूरी तो नहीं है कि हम ऐसे लाइन खींच दिए तो ये पैरेलल ही होगा। पैरेलल होने के लिए क्या शर्त होता है? रेशियो सेम होना चाहिए। तो रेशियो के लिए आपको वैल्यू दिया गया है, तो पीई का वैल्यू आपको तीन दशमलव नौ दिया गया है, तो यहाँ पे आप तीन दशमलव नौ सेट करो। फिर ई क्यू तीन दिया गया है तो ई क्यू के जगह पे तीन सेट करो। पी एफ जो है तीन दशमलव छः दिया हुआ है, यहाँ पे तीन दशमलव छः सेट करो। और एफ आर तुमको दो दशमलव चार दिया हुआ है, तो यहाँ दो दशमलव चार सेट करो। अब अगर, अगर रेशियो सेम होगा तब हम बोलेंगे कि ये पैरेलल होगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि रेशियो पहले लें कैसे, तो यहाँ सिंपल वाला दिया है, तो direct D E upon E Q बराबर P F upon F R कर सकते हैं डायरेक्ट, यानी कि तीन दशमलव नौ बटे तीन बराबर तीन दशमलव छः बटे दो दशमलव चार। अगर ये बराबर आएगा तभी हम पैरेलल कहेंगे, नहीं तो नहीं कहेंगे। तो इसको काटते हैं, ये क्या हो जाएगा तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, एक दशमलव तीन। ये कितना से कटेगा जी? बारह से कटेगा, बारह तिया के छत्तीस और बारह दूना के चौबीस, तो ये एक दशमलव पाँच ना आएगा क्योंकि दो से डिवाइड कर रहे हो। तो क्या ये बराबर आया? और जब ये बराबर नहीं आया तो इसका मतलब ये हुआ कि पीई अपॉन ई क्यू, आपने तो यही किया था, पीई अपॉन ई क्यू और P F upon F R ये बराबर नहीं है। और जब बराबर नहीं है इसलिए हम लोग कहेंगे कि E F is not parallel to Q R. तो ये आपका पहला क्वेश्चन में था कि ये पैरेलल नहीं होगा। अब दूसरा केस देखते हैं।
अब चलिए दूसरा केस में आपको सिंपल वाला ही दिया है, कोई हार्ड एंड फास्ट कुछ नहीं है। पीई दिया है चार, क्यू ई दिया है चार दशमलव पाँच, तो ये पीई है और ये क्यू ई है, तो ये चार हो गया, ये चार दशमलव पाँच हो गया। फिर पी एफ हो गया आपका आठ जो कि यहाँ है, और आर ए से एफ तक नौ दिया है। फिर से आप रेशियो चेक कर लो, क्योंकि थेल्स थ्योरम का कन्वर्स से हम लोग कहते हैं कि ये रेशियो अगर सेम होगा तो लाइन पैरेलल होगा। तो चार बटे चार दशमलव पाँच है और यहाँ आठ बटे नौ है, तो आप ये क्या कर लो कि ये दशमलव को उठा के ऊपर कर दोगे तो ये चालीस बटे पैंतालीस हो जाएगा। तो आप पाँच से अगर काटोगे है ना, तो पचवाटे चालीस और पाँच नवा पैंतालीस, ये तो सेम है ना जी। तो सेम है तो हम क्या बोलेंगे, बाई थेल्स थ्योरम की by converse of Thales theorem, by converse of Thales theorem, याद रहे by converse of Thales theorem, क्योंकि थेल्स थ्योरम ये नहीं बोलता है। थेल्स थ्योरम क्या बोलता है कि अगर कोई लाइन पैरेलल खींचा जाए एक साइड में जो दो अन्य साइड को क्या करे, कट करे, पैरेलली खींचा जाए तो वो रेशियो में बांट देता है, इक्वल रेशियो में। और थेल्स थ्योरम का कन्वर्स क्या बोलता है कि अगर कोई लाइन किसी दो साइड को सेम रेशियो में बांटे तो तीसरी लाइन के वो पैरेलल हो जाएगा। तो एक्चुअली यहाँ पे हमने देखा कि रेशियो इक्वल हो रहा था, इसीलिए हम लिखेंगे by converse of Thales theorem this is parallel. तो यानी इस केस में ये लाइन पैरेलल होगा। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे है ना जो थोड़ा सा खास हो गया क्वेश्चन, उससे थोड़ा सा खास हो गया क्योंकि इसमें डायरेक्ट नहीं दिया है। देखो कैसे, पी क्यू को इन्होंने दिया है एक दशमलव आठ, तो पी यहाँ है और क्यू यहाँ है, यानी कि ये पूरा लेंथ दे रहा है एक दशमलव दो आठ। फिर इधर देखो पी आर जो है वो दिया है दो दशमलव पाँच छः, तो पी आर ये पूरा लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये पूरा लिया है दो दशमलव। अब बच्चा क्या करेगा ना कि सबसे पहले ये निकालेगा, हम ना बोलते हैं कि निकालो मत, ऐसे भी बन जाएगा बिना निकाले हुए। पी ई की लंबाई कितना दिया हुआ है जीरो दशमलव एक आठ, और पी एफ की लंबाई कितनी दी हुई है पी से एफ तक की जीरो दशमलव तीन छः। अब बच्चा सबसे पहले क्या करेगा ना कि वो ई क्यू निकालेगा, कैसे, एक दशमलव दो आठ में से जीरो दशमलव एक आठ करके। हम बोलते हैं कि वैसे करने की ज़रूरत नहीं है, आप ये समझो कि रेशियो सेम होता है, इसका मतलब होता है जैसा रेशियो आप इधर लोगे वैसा ही रेशियो आपको उधर लेना है। तो आप देखो कि आपको इधर क्या क्या दिया हुआ है। अगर आपको चेक करना है कि ये लाइन पैरेलल है कि नहीं पैरेलल है, तो आप रेशियो जैसा इधर लोगे वैसा ही रेशियो अगर उधर लोगे और सेम आ जाएगा तो आप बोलोगे पैरेलल है। तो रेशियो यहाँ पे तुम जीरो दशमलव एक आठ लोगे मान के चलो, पहले पहले मान लो तुम क्या लिए हो, मान लो तुम पी ई लिए हो, तो अगर पी से ई तक लोगे यही दिया गया है, तो फिर पी से क्यू लिखो क्योंकि वो दिया गया है अगला में।
एक दशमलव दो आठ। तो उधर क्या लिखोगे, पी एफ और अपॉन ई एफ आर नहीं लिखोगे। इधर अगर पी क्यू लिखे हो शुरू से अंत तक तो उधर भी आप पी आर लिखोगे शुरू से लेके अंत तक। कहने का मतलब कि जैसा आप इधर रहोगे, जैसे पहले क्या किए कि तुम छोटा बटे बड़ा लिए हो, तो उधर भी तुम पहले वाला जो छोटा है वो लोगे या फिर बड़ा लोगे, ये रेशियो भी बराबर आ जाएगा तो हम बोलेंगे पैरेलल होगा, और ये रेशियो भी बराबर नहीं आएगा तो हम बोलेंगे पैरेलल नहीं होगा। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि हमको घटाना नहीं पड़ेगा, डायरेक्टली हम उस रेशियो से काम चला लेंगे। यही फ़ायदा होती है वो आप कॉन्सेप्ट पढ़ लेने से कि जैसा इधर रेशियो वैसा उधर। तो आप बताओ पी ई क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव एक आठ, अब पी क्यू कितना हो जाएगा एक दशमलव दो आठ बराबर पी एफ कितना हो जाएगा तुम्हारा जीरो दशमलव तीन छः और पी आर कितना है दो दशमलव पाँच छः। अब ये चेक करो बराबर है कि नहीं। सबसे पहले तो ये देखो दशमलव जो है ना, ऊपर भी दो अंक है नीचे भी दो अंक है, तो दशमलव अगर बराबर बराबर अंकों पे है तो दशमलव को भूल जाओ। तो अठारह बटे एक सौ अट्ठाईस कर लो और यहाँ छत्तीस बटे दो सौ छप्पन कर लो। अब काटो इसको, ये कटेगा तुम्हारा चार से दो से कट जाएगा, दो नौ अठारह, और ये दो छः के बारह, दो, दो चौके आठ, ये हो गया नौ बटे चौंसठ। इसे आप काट सकते हो शायद, चार से काटो ये भी कटेगा, चार नौ छत्तीस हो गया, चार छः के चौबीस, चार चौके सोलह, यानी कि नौ बटे चौंसठ, नौ बटे चौंसठ सेम आ गया। तो हम कह देंगे कि भाई converse of, converse of Thales theorem, Thales theorem का कन्वर्स यही बोलता है कि रेशियो अगर सेम आएगा तो भैया लाइन क्या हो जाएगा हमारा, पैरेलल हो जाएगा। तो E F is parallel to Q R. तो इससे यही फायदा होता है ना कि आपको रेशियो वो घटा उटा के नहीं निकालना पड़ता है, ऐसे भी निकाल सकते हो। ठीक है, प्रिंट कर लीजिए इसे।